नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। गांधी जयंती पर राज्यपाल एवं मुख्यमंत्री ने बापू को अर्पित किया श्रद्धा सुमन। आज बापू एवं पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती पर विभिन्न जगहों पर कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया। राज्यपाल रमेश बैस एवं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गांधी जयंती के अवसर पर छोटा नागपुर खादी ग्रामोद्योग संस्थान तिरिल रांची स्थित राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धा सुमन अर्पित किया। राज्यपाल ने पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न लाल बहादुर शास्त्री जी को नमन करते हुए उनके प्रति भी अपनी श्रद्धांजलि व्यक्त की है। राज्यपाल ने कहा कि सत्य एवं अहिंसा के प्रतीक पूज्य बापू का जीवन दर्शन व आदर्श मानव कल्याण के प्रति समर्पित था। उनके विचार हर पीढ़ी को मानवता के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करता रहेगा। झारखंड की राजधानी रांची में आए दिन में हल्के से मध्य दर्ज के बादल छाए रहेंगे। बता दें सुबह से ही आकाश में बादल छाए हुए हैं। एक से दो बार हल्की बारिश होने की संभावना है। झारखंड के विभिन्न हिस्सों में मेघ गर्जन होगा और बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका है। मौसम विभाग के अनुसार झारखंड में मानसून खत्म हो गया है। छः अक्टूबर से उत्तर भारत से इसके वापस होने की पूर्वानुमान है। विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि उत्तरी झारखंड और दक्षिणी बिहार के ऊपर कम दबाव का क्षेत्र धीरे धीरे कमजोर पड़ रहा है। इस कारण अब बारिश से राहत मिलेगी। झारखंड हाई कोर्ट विधानसभा और राजभवन में लगेंगे उच्च तकनीक के metal detector. Jharkhand high court project भवन, विधानसभा, राजभवन, पुलिस मुख्यालय और मुख्यमंत्री आवास की सुरक्षा हाईटेक होगी। बता दें सभी भवनों के प्रवेश द्वार पर उच्च तकनीक के मेटल डिटेक्टर लगाए जाएंगे, यानी ये मेटल डिटेक्टर किसी की नज़र में नहीं आएंगे। झारखंड में अफीम की खेती करने वालों की खैर नहीं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि लोग अफीम की खेती नहीं करें। जो भी लोग अफीम की खेती से जुड़े होंगे उनके खिलाफ कठोर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बता दें चतरा समेत कई जिलों में बड़े पैमाने पर अवैध रूप से अफीम की खेती होती है और इसे रोकने की दिशा में कदम उठाए जा रहे हैं। अफीम की बजाय मेडिसिनल प्लांट की खेती को बढ़ावा दिया जा रहा है, जिससे लोगों की आमदनी में इजाफा होगा। रांची नगर निगम मेयर, डिप्टी मेयर और वार्ड पार्षदों को देगा लैपटॉप। रांची नगर निगम मेयर, डिप्टी मेयर और वार्ड पार्षदों को लैपटॉप देने जा रहा है। बता दें अब रांची नगर निगम में सभी जनप्रतिनिधि लैपटॉप पर काम कर सकेंगे। जनप्रतिनिधियों को हाईटेक करने के लिए रांची नगर निगम ऐसा कर रहा है। नगर निगम ने इसके लिए टेंडर निकाल दिया है। तीन कंपनियों ने टेंडर में हिस्सा लिया। वार्ड पार्षदों को सत्तर हज़ार रुपये कीमत तक के लैपटॉप दिए जाएंगे। वहीं नगर निगम पचपन लैपटॉप खरीदने जा रहा है, जिनमें तिरपन वार्ड पार्षदों को और एक एक मेयर व डिप्टी मेयर को दिए जाएंगे।
दक्षिण पूर्व रेलवे की जीएम अर्चना जोशी रांची पहुंची। दक्षिण पूर्व रेलवे की जीएम अर्चना जोशी शनिवार को रांची दौरे पर पहुंची। जीएम बनने के बाद पहली बार अर्चना जोशी रांची रेल मंडल के दौरे पर पहुंची है। बता दें, पूरे दिन के कार्यक्रम में जोशी रांची स्टेशन का जायजा लेंगी। यहां वह यात्री सुविधाओं के साथ साथ रांची स्टेशन के डेवलपमेंट पर रांची रेल मंडल के पदाधिकारियों के साथ चर्चा करेंगी। इस दौरान रांची रेलवे स्टेशन पर बने false ceiling, foot over bridge, platform, parking और अन्य कार्यों का जायजा लेंगी। रिम्स के डॉक्टरों को जल्द मिलेगी प्रोत्साहन राशि। कोरोना काल में रिम्स में कोविड ड्यूटी में काम करने वाले डॉक्टरों व स्वास्थ्य कर्मियों को मिलने वाली प्रोत्साहन राशि के लिए रास्ता साफ हो गया है। बता दें, रिम्स निदेशक ने स्वास्थ्य विभाग को इस संबंध में नया प्रस्ताव भेजा है। इसमें कहा गया है कि जिस माह डॉक्टर को कोविड ड्यूटी पर नियुक्त किया गया उसे उसी माह का बेसिक पे प्रोत्साहन राशि के रूप में दिया जाए। उन्होंने बताया कि इस संबंध में विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह के साथ बैठक की और इस समस्या को रखा गया, जिन्होंने बताया कि अभी तक रिम्स के कर्मियों को प्रोत्साहन राशि नहीं मिल सकी है। लोहरदगा में मैराथन में 400 से अधिक प्रतिभागी हुए शामिल। आज़ादी के अमृत महोत्सव अंतर्गत महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जयंती के शुभ अवसर पर शनिवार को ईट राइट चैलेंज मैराथन का आयोजन शहरी क्षेत्र में किया गया। उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो ने मैराथन का शुभारंभ किया। इस मौके पर विभिन्न स्वयंसेवी संस्थाओं के वॉलंटियर्स भी मौजूद थे। इससे पूर्व बालक प्रतिभागियों के लिए चार स्टॉल लगाए गए थे, वहीं बालिका प्रतिभागियों के लिए दो स्टॉल लगाए गए थे। सहायक पुलिसकर्मियों से मंत्री रामेश्वर ने की बात। राज्य के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों पर विचार करने का भरोसा दिया है। उन्होंने उनकी मांग सरकार तक पहुंचाने की बात भी कही है। बता दें, शनिवार को मोराबादी मैदान में गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद वह आंदोलनरत पुलिसकर्मियों के पास पहुंचे। विगत पाँच दिनों से आंदोलनरत सहायक पुलिसकर्मियों को गत दिवस महात्मा गांधी प्रतिमा स्थल से हटा दिया गया था। गांधी जी प्रतिमा के समक्ष आज पहुंचने वाले वीआईपी मूवमेंट एवं सुरक्षा कारणों से उन्हें हटा दिया गया था। गढ़वा में चार अक्टूबर को कबड्डी खिलाड़ियों के लिए ट्रायल। ग्यारहवीं राज्य स्तरीय सब जूनियर कबड्डी बालक और बालिका वर्ग की प्रतियोगिता के लिए ट्रायल प्रतियोगिता चार अक्टूबर को होगा। उक्त प्रतियोगिता में चयनित खिलाड़ी अगले नौ से ग्यारह अक्टूबर तक गिरिडीह में आयोजित प्रतियोगिता में भाग लेंगे। बता दें, इसकी जानकारी देते हुए कबड्डी संघ के सचिव अजय कुमार गुप्ता ने बताया कि प्रतियोगिता में शामिल होने वाले जिला के बालक व बालिका वर्ग की टीम के चयन के लिए चार अक्टूबर को अपराह्न दो बजे से श्री बंशीधर नगर के टीडीएम कॉलेज अधौरा में ट्रायल रखा गया है।
जल जीवन मिशन हजारीबाग। गांधी जयंती एवं आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत हजारीबाग समाहरणालय परिसर से पेयजल आपूर्ति योजना के तहत जल जीवन मिशन को लेकर उपायुक्त आदित्य कुमार आनंद एवं अनुमंडल पदाधिकारी विद्याभूषण कुमार गुणवत्ता निगरानी एवं अनुश्रवण को लेकर जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। बता दें, इस मौके पर उपायुक्त ने कहा कि हर घर में नल का कनेक्शन देकर शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराना प्राथमिकता है। बता दें, हजारीबाग के उपायुक्त आदित्य कुमार आनंद ने जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर रवाना करते हुए कहा कि जल जीवन मिशन सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, जिसके तहत वर्ष 2024 तक प्रत्येक घरों को नल कनेक्शन देकर शुद्ध पेयजल देना प्राथमिकता है। एटीएम क्लोन से उड़ा लिए तिहत्तर हजार रुपये। चान्हो थाना क्षेत्र के लुंडरी गांव निवासी सलमान अंसारी के बैंक खाता से साइबर अपराधियों ने एटीएम कार्ड का क्लोन बनाकर तिहत्तर हजार रुपये की अवैध निकासी कर ली है। बता दें, मामलों को लेकर भुक्तभोगी ने चान्हो थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। जानकारी के अनुसार बीजूपाड़ा चौक पर सैलून की दुकान चलाने वाले सलमान अंसारी का चान्हो के टोंगर स्थित बैंक ऑफ इंडिया शाखा में खाता है। रांची जिले के एससी, एसटी और ओबीसी को जल्द मिलेगी छात्रवृत्ति। रांची जिला के एक हज़ार तैंतीस विद्यालयों के आधार से जुड़े अस्सी हज़ार एक सौ इक्यासी एससी, एसटी व ओबीसी विद्यार्थियों को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति का भुगतान करने का निर्णय लिया गया है। बता दें, इन विद्यार्थियों को सत्र 2021-22 के तहत पीएफएमएस के माध्यम से डीबीटी द्वारा राशि उनके खाते में भेज दी जाएगी। उक्त निर्णय शुक्रवार को उपायुक्त छवि रंजन की अध्यक्षता में आयोजित जिला स्तरीय समिति की बैठक में लिए गए।